नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम लोग इंडियन Geography की सिलेबस को हम लोग स्टडी कर रहे हैं और उसमें हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन जो सॉइल है उसको स्टडी कर रहे हैं। तो इस टॉपिक में क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन सॉइल में हम लोग ऑलरेडी एलुवियल सॉइल को स्टडी कर चुके हैं, black soil, red and yellow soil, laterite soil, arid soil, saline soil, peaty soil, इन सारे सॉइल को स्टडी कर लिए हैं। आज हम लोग लास्ट जो सॉइल की टाइप है इंडिया में Forest Soils, उसको यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। इसके बाद हमारा सॉइल की जो टॉपिक है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग नेचुरल वेजिटेशन टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो देख लें दोस्तों, यहाँ पे Forest Soils के बारे में क्या क्या स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे Forest Soils की फॉर्मेशन कैसे होती है, कौन सा क्लाइमेटिक कंडीशन वहाँ पे सूटेबल होता है और कैसे Forest Soils बनती है। फिर देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया में कहाँ कहाँ पे Forest Soils पाया जाता है। फिर देखेंगे characteristic of forest soil, forest soil की कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे और कौन कौन से वेजिटेशन सपोर्ट करती है, ये वेदर एसिडिक एसिडिक है या अल्काइन है, ये भी हम लोग कैरेक्टरिस्टिक में देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा दोस्तों नाम से पता है आपको Forest Soils, तो यहाँ पे नाम से पता है कि ये क्या होंगे, फॉरेस्ट में बनेंगे, यानी कि Forest Soils क्या होती है, फॉरेस्ट में बनती है और फॉरेस्ट से बनती है, ठीक है। तो फॉरेस्ट में जनरली कहाँ पर फॉर्म होती है, जहाँ पे हिली एरिया हो और जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा कम हो और सफिशिएंट रेनफॉल हो और वेजिटेशन बहुत ज़्यादा हो, तो ऐसे कंडीशन में Forest Soils बनते हैं। देखो Forest Soils कहाँ कहाँ बनते हैं, पहली बात तो हिली एरिया में और जहाँ पे फॉरेस्ट अच्छे हों, यानी कि वेजिटेशन अच्छी मात्रा में हो, सफिशिएंट रेनफॉल हो और लो टेम्परेचर हो, तो ऐसे स्थान पे Forest Soils का फॉर्मेशन होता है। अब देखो ये सारे क्लाइमेटिक कंडीशन इंडिया में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। देखो इंडिया में कहाँ कहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन पाए जाएंगे, जहाँ पे टेम्परेचर लो होंगी, वेजिटेशन भी सफिशिएंट होंगे और हिली एरिया होंगे, ऐसे हिमालयन रीजन में पाए जाते हैं। तो Forest Soils इंडिया में आपको देखने को देखने को मिलेगी हिमालयन रीजन में। हिमालयन रीजन में आपको जम्मू कश्मीर, लद्दाख एरिया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के एरिया, फिर सिक्किम के एरिया और आपको अरुणाचल प्रदेश में नॉर्थ जो वेस्ट अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पे Forest Soils देखने को मिलेंगी। तो इंडिया में Forest Soils कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, हिमालयन रीजन में, जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाले रीजन में, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड वाले रीजन में, सिक्किम और नॉर्थ वेस्ट अरुणाचल में यहाँ पे Forest Soils देखने को मिलेगा। अब देख ले दोस्तों Forest Soils की कैरेक्टरिस्टिक क्या है। कैरेक्टरिस्टिक में आप देखोगे तो फॉरेस्ट सॉइल की, हाँ सबसे पहले टेक्सचर की बात करें तो सॉइल स्ट्रक्चर या टेक्सचर जो वेरी करता है Forest Soils के बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट टू फॉरेस्ट वेरी करता है। क्यों? क्योंकि फॉरेस्ट में जिस टाइप की वेजिटेशन पाई जाएगी, तो मान लो जिस टाइप की वेजिटेशन पाएगी उसी तरह से सॉइल वहाँ पर जनरेट होगी। यदि वेजिटेशन में मान लो न्यूट्रिएंट्स में यदि नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा है, कार्बन की मात्रा ज़्यादा है या वहाँ पे फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा है, तो वैसे ही वेजिटेशन में सॉइल की मात्रा भी वैसे ज़्यादा होगी। तो Forest Soils बहुत ज़्यादा वेरी करते हैं vegetation to vegetation, forest to forest. ऐसा नहीं है कि Forest Soils जो फॉरेस्ट जो सॉइल होंगे जम्मू कश्मीर में जिस तरह से पाए जाएंगे वैसे ही सेम कैरेक्टरिस्टिक आपको सिक्किम में देखने को मिलेंगे, ऐसा नहीं है। वहाँ पर वेजिटेशन अलग है सिक्किम में, जम्मू कश्मीर में वेजिटेशन अलग है, तो Forest Soils जो टेक्सचर होंगे, कलर होंगे, स्ट्रक्चर होंगे, वो सारे वेरी करेंगे। ये हो गया पहला कैरेक्टरिस्टिक। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक दोस्तों, इट इज लोमी। लोमी का मतलब है सिल्ट और जो क्ले है और सिल्ट है, सैंड है, इसकी कंपोजिशन लगभग में समान देखने को मिलेगी। तो ये लोमी स्ट्रक्चर है। लोमी स्ट्रक्चर में आप देखोगे एलुवियल सॉइल भी लोमी स्ट्रक्चर का होता है। और देखो ये सिल्टी जनरली पाया जाता है वैली साइड। वैली साइड मान लो माउंटेन रीजन में Forest Soils पाया जाता है तो वैली साइड है, वैली साइड में यहाँ पे सिल्टी देखने को मिलेगी। और जो अपर लेयर है, वैली की जो अपर पार्ट है, वहाँ पे कोर्स ग्रेन यानी कि थोड़ा सा मोटा सैंड टाइप की स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। और जो वैली साइड है जहाँ पे सिल्ट ज़्यादा देखने को मिलती है, ये बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है इस कंपेयर टू कोर्स ग्रेन वाली जो अपर साइड में जो देखने को मिलेगी सॉइल, उससे ज़्यादा फर्टाइल होती है वैली साइड वाला। आ, फिर देखो यहाँ पे एसिडिक ये नेचर होती है, जैसा कि हम लोग देखे थे पीटी सॉइल और सलाइन सॉइल दोनों ही अल्कलाइन नेचर थी, यानी पीएच वैल्यू आप वहाँ पे 7.5 से ज़्यादा देखने को मिलती थी। लेकिन यहाँ पे जो Forest Soils है वो एसिडिक नेचर है, इसका मतलब है इसकी पीएच वैल्यू 7 से कम है। अब देखो 7 से कितना कम है ये तो वेरी करता है फॉरेस्ट टू फॉरेस्ट, लेकिन ये एसिडिक नेचर होती है और इसमें ह्यूमिड का जो कंटेंट होता है वो लो होता है। अब देखो एसिडिक की नेचर होगी, यदि ये 7.5 से 7 के बीच में इसकी एसिडिटी होगी, पीएच वैल्यू होगी, तो बहुत ज़्यादा हाईली फर्टाइल होते हैं, क्योंकि एसिडिक नेचर वाली जो सॉइल होती हैं वो वेजिटेशन को न्यूट्रिएंट्स लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ठीक है, यदि 6.5 से 7.5 के बीच में पीएच वैल्यू है तो वहाँ की जो वेजिटेशन होगी उसको सॉइल क्या करेगी, हेल्प करेगी न्यूट्रिएंट्स लेने में। यदि ये 5 से ज़्यादा पीएच वैल्यू हो जाएगी तो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स वेजिटेशन लेने लगेगा और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स लेने से उसका कंजप्शन नहीं कर पाएगा और फिर क्या होती है, वेजिटेशन वहाँ पे डेड हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा एसिडिक होने से क्या होती है, वेजिटेशन का ग्रोथ बहुत ही फास्ट होने लगता है, न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब होने लगते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा एसिडिक भी सॉइल नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा अल्काइन होने से क्या होती है, वेजिटेशन जो होती है न्यूट्रिएंट्स ले ही नहीं पाती है। वेजिटेशन जो सॉइल होती है न्यूट्रिएंट्स को लेने में बाधा प्रदान करती है यदि अल्कलाइन होती है, और एसिडिक होती है तो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने में। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखो एसिडिक नेचर है और एसिडिक नेचर में भी आप देखो कि बहुत ज़्यादा एसिडिक नहीं है, इसलिए ये फर्टाइल सॉइल है। Forest Soils क्या है, फर्टाइल सॉइल है और ये एसिडिक नेचर है। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक है दोस्तों।
तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखें जो Forest Soils है उसका फॉर्मेशन कैसे होता है और कहाँ कहाँ होता है, इसके लिए क्या क्लाइमेटिक कंडीशन सूटेबल है और इंडिया में आप देखोगे Forest Soils कहाँ पर पाया जाता है उसको हम लोग डिस्कस किए और इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है। कैरेक्टरिस्टिक में हम लोग देखें कि जो सॉइल की टेक्सचर है, कलर है, स्ट्रक्चर है, वो बहुत ज़्यादा वेरी करती है फॉरेस्ट टू फॉरेस्ट और ये लोमी इन करेक्टर कैरेक्टरिस्टिक है और सिल्ट सिल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है। Valley side of valley side में जो Forest Soils पाए जाते हैं वैली की साइड में सिल्टी की मात्रा ज़्यादा होती है। कोर्स गेन आपको अपर वैली जो होती है, अपर कोर्स वाली जो वैली होती है वहाँ पे ज़्यादा होती है और Forest Soils क्या होती है, एसिडिक इन नेचर होती है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.